अब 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 आज अम लोग आनिक कंपाउंड के बारे में पढ़ेंगे चिकन अच्छो अब रेड़ेंगे आनिक कंपाउंड कई कर अब देखें बात करते कि आनिक कंपाउंड जो किसे बने होते हैं आयन से बने होते हैं जो है आइन पाउंड जो आइन से क्रिएट होते हैं उन्हें आइनिक कंपाउंड गोला जाता है लिए अब देखे कोई भी आपका आइनिक कंपाउंड हो इसमें देखे दो तरीके के आइन सोते हैं एक पोजिटिव होते हैं जिनने आप कैटाइन बोलते हो और एक नेगेटी वोते हैं जिनने आप अन आयन बोलते हैं ठीक है ना और दोनों ही एक्वल में होते हैं ठीक है दोनों का बैलेस जो है बराबर का होता है ठीक है न, जा आए नाने चांबित पोलिटीव जार्ट इन और गर्ट्रॉट अन और भूप संधिन और फोंडिव ग्यूड गर्टिक फोगड जार्ट पीटिव थैसे पार्टिव हुआ जालेंग पोलिटेट चालेंगे देखे ना देखे जो इनके चार्ज है को लस और माइनस वाले दोनों के कारण क्या बनता है कर दो है फ्रांग आई एक संफ फोर्स लगता है कि का यह एक संफ परस पैसे ऐख एक फोर्स लिए इनको बोला जाता है क्योंकि यह चार्ज कार्म लग रहा है इंद आप अब देखें में आप कर लें गांपल में अब अब ने लिया है सोडियम क्लोराइड इसका फर्मॉला क्या होता है यह ने चील यह आपका सोडियम क्लोराइड है अब सोडियम क्लोराइड की अगर बात परें पर एक प्सक्राइड चार्ण और पर एक नीगेटिव चाउट है तो मैं अब अब देखिक क्या है और भी कई सारे हैं आप ले सकते हैं आप ले सकते हैं आप ले सकते हैं यह कैसे बनता है अब देखते हैं अब देखते हैं आईने कंपाउंड का फर्मूला मास देखते हैं यह निक कंपाउंड को फर्मूला मास देखते हैं और निक कंपाउंड में इतने आइन्स होते हैं जो क्या वे लिए निट्रल होते हैं जीने ही आप फर्मूला यूनिट कह सकते हो जैसे अगर हम फ्लोरियम आयन की बात करें कि तो नहीं क्या है इक्वल नम्बर आफ चार्ज है और यह जब इक्वल होते हैं तो नहीं है इप यह पर क्या जाते हैं इसे क्या बोलते हैं फार्मूला यून वोगा है तो यह संप्लेक्ट कॉमिनेशन आफ इस बात करें मौनियम सल्पेड तो मौनियम सल्पेड तो मौनियम सल्पेड कर इसमें मौनियम पर होता है यह मौनियम हो जाता है और यह सल्पेड हो जाता है तो यह बात हो जाई है अब देखिए क्या दिन में फार्मूला मास होता है किसी कहते है अब देखिए फार्मूले मास के अगर हम बात करते हैं तो आनला मांद देखिए क्या होता है किसी भी यानि कंपाउंड का फार्मूला मास होता है यह द्लेटिव मास होता है और यह रिलेटिव मास किसका होगा यह रिलेटिव मास होता है कि फार्मूला यूनिट का को आप में अहां इसो कंपेर करते हैं सी 12 एटम चे ठीक है ना कंपाउंड यह रिलेटिव मास आप इस फार्मूला यूनिट आप यह रिलेटिव मास आप यह रिलेटिव मास होता है इसके फार्मूले यूनिट के जो कार्बन 12 के 12 यूनिट से कंपेर किया हुआ हुआ है यह दूसरे वर्ट में कहना चाहें तो आप कह सकते हैं और मूला मास अब ती संद्ध आप दी अटॉमिक मॉसेज अब दी एटम्स और आयंस रिप्रिवेंटेड वाइट्स फार्मूला ठीक है ना तो अब देखे क्या होता है तो किसी भी आयनिक कंपाउंट अब फार्मूला मास होता है अब दी आपको नेक्स वीडियों के बताए डायंकि वेरी मच वाजून दी प्रवाजिक निस वीडियों झाल